दोस्तों, क्या आपको पता है नवंबर 1990 को Britain में रहने वाले एक panjabi परिवार में जन्मी harnaam kaur नाम की एक बच्ची, जिसको मात्र 11 साल की उम्र से ही दाढ़ी आने लगी थी। ये सब हुआ था हार्मोन्स में हुई गड़बड़ी से, जिसे पॉलिस्टिक ओवरी सिंड्रोम कहते हैं। और इस बीमारी के कारण harnaam को बिल्कुल लड़कों जैसी ही दाढ़ी आने लगी थी। स्कूल से लेकर हर उस जगह तक harnaam का मजाक बनाया जाता था जहां वो जाती थी। अब जरा सोचिए, जगह जगह ऐसे सताए जाने से एक छोटी सी ग्यारह बारह साल की बच्ची की मनोस्थिति पे क्या प्रभाव पड़ा होगा। और इसलिए harnaam इन बालों को हटाने के लिए वैक्स और तरह तरह के हेयर रिमूवल तरीकों का इस्तेमाल करने लगे, मगर इन सब का भी कोई फायदा नहीं हुआ। और अंत में निराश होकर harnaam ने आत्महत्या जैसा कदम भी उठाने की सोचने लगी। मगर उसी वक्त harnaam को एहसास हुआ कि आज एक harnaam के चले जाने से दुनिया में कोई बदलाव नहीं आएगा। ऐसे में harnaam ने हिम्मत से काम लिया और अपनी दाढ़ी हटाने की बजाय harnaam ने 16 साल की उम्र में ही पूरी दाढ़ी उगा ली और ऐसे ही मॉडलिंग के लिए कोशिश करने लगी। साथ ही harnaam ने सबसे लंबी दाढ़ी वाली लड़की के रूप में Guinness book of world record में भी जगह पा ली। इसके बाद harnaam को काफी सारे मॉडलिंग के ऑफर्स भी मिलने लगे और harnaam का नाम गिने चुने फेमस मॉडल्स में गिना जाने लगा। और आज harnaam कई ब्रांड्स की ब्रांड एम्बेसडर भी बन चुकी है। सोचो तो क्या नहीं पाया जा सकता। वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe.